Hello everyone, welcome back to our channel BOND WITH KIDS। आज हम इस वीडियो में इंग्लिश की वर्कशीट कह दीजिए, आप मॉडल पेपर कह दीजिए, टेस्ट पेपर आप बोल सकते हैं। LKG के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए इस टाइप का टेस्ट पेपर आप बच्चों को घर पे बनाकर आसानी से दे सकते हैं। ये जो हम क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, इसी टाइप के क्वेश्चंस आप रेगुलर बेसिस पे बच्चों से ओरल में भी पूछ सकते हैं। यहाँ ऑप्शंस हैं, बच्चों को सिर्फ टिक मारना है जस्ट फॉर आइडेंटिफिकेशन। इस टाइप के क्वेश्चंस बिना ऑप्शन के भी आप थोड़ा सा उनका लेवल हाई करके बच्चों से पूछ सकते हैं। तो अलग-अलग टाइप से आप सेम क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। यहाँ पे हमने टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं हमारे पास, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। Let's start the video. देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है what comes after के। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि के का मतलब, आफ्टर का मतलब बच्चों को पता होना चाहिए कि आफ्टर का मतलब क्या होता है। आफ्टर का मतलब होता है बाद में, तो के के बाद में क्या आता है, एल। तो यहाँ पे बच्चों को एल टिक मारना है। अगर आप इस टाइप के ऑप्शंस नहीं देना चाहते हैं तो के के बाद आप सिंपली ऐसे ब्लैंक दे सकते हैं, what comes after के, इस तरीके से। इसी क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से आप ओरल में भी पूछ सकते हैं। तो ऐसे ही हमने इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं जिन क्वेश्चंस को आप ओरल बेसिस पे भी पूछ सकते हैं। नेक्स्ट आप देखिए what comes before S, तो एस के पहले क्या आता है, तो आर, इस तरीके से। What comes between J and I, J and I के बीच में क्या आता है, तो वो बच्चों को जब ए बी सी डी बहुत अच्छे से वो कर लेंगे तब उन्हें समझ में आएगा कि हमें क्या क्वेश्चन पूछा है और इसका आंसर क्या है। इस तरीके के क्वेश्चंस आप बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा ओरल में पूछिए ताकि उनकी जो ए बी सी डी है वो बार-बार रिवाइज कर सकें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए what is the capital letter of M. अब ये जो है इसमें बच्चों को, अ, आपको लिखने के लिए ही देना होगा कि कैपिटल लेटर एम के लिए क्या है। नेक्स्ट आप देखिए what is the small letter of U, U का स्मॉल केस लेटर क्या होगा। आगे आप देखिए what comes after O, capital O है एंड then small ओ है, तो capital O and small O है, वैसे ही ऑप्शंस में से कौन सा सही है वो करना है। यहाँ हम डिस्कस सिर्फ पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस कर रहे हैं, आंसर्स डेफिनेटली आपको आते ही होंगे तो आप बच्चों को दे सकते हैं बना के worksheet. What comes before X, ठीक है, तो एक्स के पहले क्या आता है। What comes between B and D, ठीक है, तो इस तरीके से ऐसे ही बिटवीन के आप दूसरे क्वेश्चंस भी फ्रेम कर सकते हैं। Okay, now the next pattern का जो क्वेश्चन है, which picture starts with letter U. तो यहाँ पिक्चर्स हैं, पिक्चर्स को आइडेंटिफाई करके उन्हें बताना है कि कौन सा जो पिक्चर है वो लेटर you से शुरू हो रहा है। तो यहाँ जैसे हो गया अम्ब्रेला, तो इसको उन्हें टिक लगा देना है। ओके, तो ऐसे आप ये बता, ओरल में आप इस क्वेश्चन को ऐसे पूछ सकते हैं कि name one object that start with letter U, इस तरीके से। Which is the correct beginning letter of the picture. ये पिक्चर आपको यहाँ पे दिख रही होगी, जो पिक्चर है वो फिश की है, ठीक है। तो इसके लिए करेक्ट लेटर उन्हें फाइंड आउट करना है जो कि इस पिक्चर का स्टार्टिंग लेटर है, ठीक है। बिगनिंग का मतलब होता है शुरुआत, ठीक है, तो एफ है। विच लेटर is odd, अब ऑड का मतलब क्या होता है वो भी, तो बेसिकली जब इस टाइप के क्वेश्चंस हम बच्चों से ओरल में या रिटर्न में पूछते हैं तो उनको जो ये कीवर्ड्स हैं before, after, between, beginning, odd, इन सब के मतलब उन्हें पता होने चाहिए। तो ऑड का मतलब है जो सबसे अलग दिखता है, जो सबसे अलग है। तो यहाँ पे देखिए C is capital, U is capital, F is capital, but M is in small case. तो ये जो एम है वो ऑड है, ठीक है। तो ये भी आपको रिटर्न बेस में ही देना होगा इस तरीके से। अब आप इसको ओरल में कैसे पूछ सकते हैं, इस क्वेश्चन को आप ओरल में इस तरीके से पूछ सकते हैं कि चार ऑब्जेक्ट्स के नाम बोल देंगे आप और कहेंगे कि कौन सा इनमें से, जैसे fish, frog, fan and umbrella, तो इसमें से ऑड कौन सा है, तो इसमें से ऑड हो गया हमारा अम्ब्रेला। इस तरीके से आप ये क्वेश्चंस कर सकते हैं। आप इसमें देखिए ट्वेल्थ जो क्वेश्चन है, find the missing letter P Q R dash and T. तो अगेन यही है कि ए बी सी डी बहुत अच्छे से अगर बच्चों को आती है तो वो आसानी से कर लेंगे। P Q R and S and T, इस सीरीज को कंप्लीट करना है, that's it. Find out, find the odd one, again A B G H T T Q R. तो आप देख रहे हो ये जो सीरीज है इसमें ए के बाद जो आता है बी, जी के बाद एच, टी के बाद क्या आना चाहिए, R S T U, T U आना, आना चाहिए, जैसे क्यू आर, ठीक है। तो यहाँ क्या है, टी ही रिपीट हो रहा है, तो ये ऑड है। Find the missing letter M N O dash and Q, यही वो पहले वाला क्वेश्चन को इन्होंने स्मॉल केस में कन्वर्ट कर दिया है। तो इस तरीके से आगे कुछ और क्वेश्चंस देख लेते हैं हम। ये find the odd one, again odd ही है, ऑड बेस हमने एक्सरसाइज पहले भी कर ली है, बहुत सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं, तो यहाँ भी ऑड का ही इन्होंने पूछा है। Capital small, capital small, capital small, सारे ही यहाँ पे कैपिटल स्मॉल हैं, ठीक है। तो इसमें से B capital B small Q, अब आप क्यू देखिए गौर से, ये दोनों जो है वो क्या है, सेम है, कैपिटल है, जबकि कॉम्बो कैसा बन रहा है, कैपिटल स्मॉल का, तो ये ऑड है, ठीक है। आगे मिसिंग है, तो मिसिंग में कैपिटल स्मॉल कैपिटल स्मॉल है तो वही वाला करना है। Which picture does not begin with letter B. अब नॉट पे भी ध्यान देना है, ऐसा नहीं है कि हम नॉट भूल जाएंगे और सीधा जो लेटर शुरू हो रहा है, क्योंकि ये बहुत ही सिली मिस्टेक्स होती हैं, कॉमन मिस्टेक है ये, तो नॉट को ध्यान में रखना है। Ball start with letter B, grapes नहीं, बैट होता है, बलून होता है, बट ग्रेप्स नहीं होते हैं, तो ये जो है grapes is the right answer, क्योंकि नॉट पूछा है। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चंस आप ओरली आसानी से करा सकते हैं। Which of the following is the capital letter, तो ये सिंपल है, कौन सा कैपिटल लेटर है, जस्ट उन्हें आइडेंटिफाई करना है। Okay, now which of the following is the small letter, इसी का जस्ट ऑपोजिट है, पहले कैपिटल पूछा अब स्मॉल पूछ रहे हैं। Okay, now see the next one, how many capital letters are there in the word pencil. Pencil एक वर्ड है, उसमें आ, कितने लेटर हैं जो इन्होंने लिखा हुआ है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इन्होंने कैसे लिखा हुआ है, इन्होंने लिखा हुआ है पी ई एन, तो ई एन स्मॉल में है, सी कैपिटल है, आई अगेन स्मॉल है, एल कैपिटल है, तो पी सी एन एल, तीन लेटर ऐसे हैं जो कि इन्होंने कैपिटल में लिखे हैं। Okay, how many small letters are there in the word almirah. Almirah एक वर्ड दे दिया है, ऐसे कोई भी वर्ड आप बच्चों को बना के दे सकते हैं कि, और उनसे एक लंबा वर्ड लिख के आप पूछ सकते हैं कि जो ये वर्ड हमने यहाँ पे लिखा है इसमें कितने लेटर कैपिटल हैं और कितने लेटर स्मॉल है। रीडिंग तो अभी छोटे हैं बच्चे LKG के तो नहीं कर पाएंगे, but capital and small letter का आइडेंटिफिकेशन वो आसानी से कर लेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं फाइंड the odd one. ठीक है, ऑड वन को फाइंड करना है। Small D D, small M M, small T T and capital B capital B, तो ये कैपिटल बी जो है ये ऑड है। Now see the next one, which of the following is not the capital letter. कौन सा कैपिटल लेटर नहीं है, 23 क्वेश्चन, तो वो आपको देखना है, ई नहीं है। Which of the following is not the small letter, again उसी का है कि जो स्मॉल नहीं है। बार बार ये जो क्वेश्चन है इनका रिवीजन इसलिए हो रहा है ताकि जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो सके। Which of the following is a vowel, अब पैटर्न चेंज हुआ है, वाउल पे हम पहुंचे हैं, कौन सा वाउल है इसमें से, तो A. Which of the following is not a vowel, again not का क्वेश्चन आ गया जो वाउल नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से which of the following is correct, M for apple no, L for L for chocolate कह सकते हैं या टॉफ़ी, ये जो दिया हुआ है इन्होंने, जी फॉर ग्रेप्स दिया हुआ है, एस फॉर ट्री दिया हुआ है, तो कौन सा है जो करेक्ट है, एक ही है जो करेक्ट है, G for grapes. Okay, which pair is correct, अब अगेन आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि कौन सा पेयर करेक्ट है, capital D small D, capital R small A, capital M small N, या फिर इनमें से तो भाई कोई भी जो पेयर है वो सही नहीं है। तो एकदम सही बात, इसमें डी का जो पेयर है capital D and small D ये सही है, आर ए भी नहीं है, एम एन भी नहीं है, और ये जो है इसमें से कोई नहीं है। ये डी ही वाला जो है स्मॉल कैपिटल से अगर देखें तो सही है। आगे देखिए which is which pair is incorrect, कौन सा पेयर है जो इनकरेक्ट है? तो यहाँ पे आपको देखना है कि कौन सा पेयर है जो कि इनकरेक्ट है, और जो इनकरेक्ट पेयर है that is D, L और एक्स वाला, ठीक है। Which is the vowel in the word cap, cap एक वर्ड है, ठीक है, इसमें वाउल क्या है? ए, ठीक। नेक्स्ट आप देखिए which two vowels are there in the word heat. Heat एक वर्ड है, उसमें दो वाउल हैं, कौन से हैं? ठीक है, तो ई और ए, ठीक है, तो ई और ए जो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट आप देखिए which letter is repeated twice in the word tall. तो ट्वाइस का मतलब दो बार, रिपीट का मतलब जो दो बार आ रहा है, तो लेटर कौन सा है जो दो बार आ रहा है? That is L. Okay, next आप देखिए how many vowels are there in the word pause. ठीक है, पोज जो वर्ड है पोज, इसमें कौन सा अ, जो वाउल है वो आ रहे हैं, तो कितने वाउल आ रहे हैं? ए यू एंड ई, तो तीन आ रहे हैं इसमें, ठीक है, पॉज में तीन आ रहे हैं, A U and E. Which face is happy, अब ये हैप्पी फेस पे आ रहे हैं तो ये वाला simple. Which of the following is related to reading, reading से रिलेटेड क्या है? पेन है, बुक है, मैंगो है या बॉल है? तो डेफिनेटली बुक है, ठीक है। Of the follow following is odd, इसमें से कौन सा है जो ऑड है? ठीक है, अप, एट, एम और एस, तो यू पी अप, ठीक है, क्योंकि इसमें जो स्टार्टिंग साउंड है वो you vowel का है, बाकी सब ए जो फैमिली है उसके हैं सारे के सारे। Which of the following is related with playing, playing से रिलेटेड कौन सा होगा? तो पिक्चर देख के आपको बताना है, it is football. Which word starts with the vowel E, तो ये आप ओरल में भी पूछ सकते हैं कि tell me two word start with vowel E. तो एग है, हाँ, जैसा कि हमें दिख रहा है, ऐसे हम ओरल में टू पूछ सकते हैं। यहाँ इन्होंने पूछा है कि कौन सा वर्ड है जो ई से शुरू हो रहा है, that is egg. Next what we have, which of the following is incorrect, जो इनकरेक्ट है, जो करेक्ट नहीं है। G for gun, P for pen, S for cat, no, L for log, yes. तो इसमें से जो इनकरेक्ट है that is C. Next we have which word does not start with vowel A, vowel A से जो शुरू नहीं होता है, ant, axe, apple and ink, तो ऑप्शन है इसमें इंक।
ओके, तो इंक जो है वो आई से शुरू होता है, ना कि ए बाउल से। तो ये था हमारा आज का वीडियो। इसमें हमने बहुत सारे टाइप ऑफ क्वेश्चंस देखे हैं। इनको आप ओरल भी करा सकते हैं, रिटन वर्कशीट की प्रैक्टिस भी घर पे करा सकते हैं। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much for watching.